नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों Incecticide India limited company Bharat के सबसे अच्छे कंपनियों में से एक माना जाता है और ये कंपनी हमेशा किसान भाइयों के लिए कुछ ना कुछ नया और कारगर प्रोडक्ट मार्केट में लाते रहता है। और इस बार कंपनी ने जापान की कंपनी निसान केमिकल के साथ मिलकर मार्केट में उतारा है सिनवा नाम का एक कीटनाशक। ये कीटनाशक आगे चल के किसान भाइयों के लिए रामबाण साबित होने वाला है। तो वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको सिनवा कीटनाशक के बारे में पूरी जानकारी मिल सके। और जो लोग चैनल पर पहली बार आए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर बगल वाली बेल की घंटी भी दबा ले ताकि ऐसे ही खेती से जुड़ी वीडियोज़ आपको मिलती रहे। किसान भाइयों, आप देखते होंगे बहुत सारे नामी दामी कीटनाशक जो अपने शुरुआती दिनों में जितना अच्छा इफेक्टिव था, जितने अच्छे तरीके से कीटों को, इल्लियों को कंट्रोल करता था, आज के दिनों में वो कीटनाशक उतने अच्छे से अपना रिजल्ट नहीं दे पाता है। इसका मुख्य कारण है किसान उस कीटनाशकों का लगातार प्रयोग से या फिर बहुत दिनों से प्रयोग होते रहता है फसलों में, इसलिए कीट उन कीटनाशकों के प्रति रेजिस्टेंस क्रिएट कर लेता है। ऐसे में अगर कोई कीटनाशक नए पैटर्न का हो, नए ग्रुप का हो और नए टेक्निकल का हो तो वो कीटनाशक उन कीटनाशकों के तुलना में बहुत ज़्यादा कारगर और इफ़ेक्टिव साबित होता है। और इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि सिनवा आगे चल के किसान भाइयों के लिए रामबाण साबित होगा, क्योंकि इसमें जो टेक्निकल और पैटर्न है ये एक्सक्लूसिव और नया है। इसमें जो टेक्निकल आता है किसान भाइयों, वो आपको Fluexametamide 10% EC फॉर्मुलेशन में देखने को मिलेगा। ये कीटनाशक एक साथ बहुत सारे कीटों पे नियंत्रण दे सकता है। इसमें ट्रांसलेमिनर एक्शन भी है, मतलब अगर आप स्प्रे करेंगे पत्ते के ऊपर तो पत्ते के नीचे जो भी कीट छुपे हुए रहेंगे, रस चूसक जैसे कीट, Aphids, White Fly जैसे कीट अगर पत्ते के नीचे छुपे रहेंगे तो ये उन कीटों को भी मारने में सक्षम है। इसके अलावा इसमें फाइटोटॉनिक इफेक्ट भी डाला हुआ है, मतलब इसके प्रयोग के बाद आपके फसल हरे भरे हो जाएंगे। और अगर बात करें ये काम कैसे करती है, यानी इसकी मोड ऑफ एक्शन की, तो ये क्विक नॉकडाउन एक्शन में काम करती है, मतलब ये तुरंत कीटों के संपर्क में आते ही कीटों को मार गिराने में सक्षम है। सिनवा कीटनाशक का प्रयोग आप सभी प्रकार के फसलों, सब्जियों एवं बागवानी फल फूलों में कर सकते हो, बेझिझक कर सकते हो। दोस्तों, अगर इसकी स्टेज ऑफ एप्लीकेशन की बात करें तो आप इसे किसी भी अवस्था में प्रयोग अपने फसलों में कर सकते हो। इसके एक बार के प्रयोग से आपको 15 से 18 दिनों तक कीटों से नियंत्रण मिल सकता है। इसकी जो कॉम्पोजिशन की बात करें तो इसकी कॉम्पोजिशन एसिडिक दवाइयों के साथ नहीं चलती है। बाकी इसकी कॉम्पोजिशन आप सभी प्रकार के फंगिसाइड, Incecticide और टॉनिक के साथ बेझिझक कर सकते हो। एसिडिक दवाई जैसे सल्फर एसिडिक दवाई हो गया, फॉस्फेट एसिडिक दवाई हो गया, कॉपर एसिडिक दवाई हो गया, तो इन एसिडिक दवाइयों के साथ इसका कॉम्पोजिशन नहीं चलता है। बाकी आप सभी प्रकार के दवाइयों के साथ इसका कॉम्पोजिशन बेझिझक कर सकते हो। किसान भाइयों, अगर बात करें सिनवा आपको किन कीटों से नियंत्रण दे सकता है, तो जितनी भी प्रकार की White Fly है, Aphids है, thrips है, Mides है, लाल मक्खी है और जो भी है, जितनी भी इल्लिया है, gulabi sundi है, फॉल वर्म है, बॉल वर्म है, Fruit Borer है, Steam Borer है, सब पे ये नियंत्रण दे सकता है। ब्लैक डायमंड मॉथ पे भी इसका नियंत्रण देखा जाता है। तो ये एक ऑलराउंडर दवाई आप कह सकते हो और इन सारी कीटों पे ये एक साथ प्रभाव डालता है। अगर इसकी डोज की बात करें तो प्रति एकड़ 160 ml company का कहना है कि इसकी डोज रखनी चाहिए। मतलब अगर आपके प्रति एकड़ डेढ़ सौ से 200 लीटर पानी लगेगा तो उसमें 160 एमएल आप सिनवा का प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, इसका स्प्रे आप अपने फसलों में उच्च तापमान में भी कर सकते हैं, कंपनी का ऐसा कहना है, लेकिन मैं पर्सनली रिकमेंड करूंगा आपको, अगर आप इसका प्रयोग करते हैं, क्योंकि ये महंगा दवाई है, अगर आप इसका प्रयोग करेंगे तो शाम के तीन बजे के बाद ही स्प्रे करें, इससे आपको ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। हालांकि उच्च तापमान में स्प्रे करने से इसके असर में कोई भी प्रकार की प्रभाव नहीं पड़ती है। मोटे तौर पे बात करें तो आपकी अगर कोई भी फसल है, उस फसल में अगर एफिड, thrips, White Fly या किसी भी प्रकार की इल्लियाँ है तो आप सिनवा का प्रयोग कर सकते हैं, बेझिझक कर सकते हैं, आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। उम्मीद है ये सारी जानकारी आपको अच्छा लगा होगा। जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर बगल वाली बेल की घंटी भी दबा ले और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय किसान।